लो जोस्तो मैं हूँ अमर और आप सभी का स्वागत है अलोबाट जुगाल पे आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप एक 3.5 mm जैक जिसे हेड़फोन जैक भी बोला जाता है या औक स्केविल भी बोला जाता है तो उसे किस तरह हम extend कर सकते हैं एक्स्टेंडर बना सकते हैं तो यहीं चीज मैंने आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश की है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि जैसे कि मैंने यह बनाया है जैसे कि आप देख सकते हैं और यह बहुत ही अच्छी किसे काम करता है अगर आप मार्केट में इसे लें जाएंगे तो आपको 70-100 रुपे के बीच में पारेगा लेकिन मैंने ju nye he energy बनाya हे वहसी महत्र 20 रुपे में यह ratio हो जाता है और इसे बनाना बहुत ही easy है अगर आप मेरे वीडियो के अंधी तक अच्छे से देखेंगे तो आपको समाझ आदें कि ये किस तरह है और इसी तरह आप बना सकते हैं तो बने रहें इस वीडियो के end तक So without wasting any time, let's begin the video हाँ तो दोस्तों मैं यहाँ पे एक simple सा aux cable लूँगा फिर हम wire को strip करके solder से code कर देंगे और फिर हम एक पुराने phone के mother boat से 3.5 mm jack का एक socket को निकाल लेंगे और हमारा अगला काम यह रहेगा कि उन सारे whites को हम multimeter से continuity test करके solder कर देंगे जैसा कि मैंने इस वीडियो में किया है कर देंगे करदा कि महते हिर हम यह तर देंगे और है झाल झाल जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैंने उन सारे वाइट्स को अपने जगा पे सोल्डर कर दिया है और अब हम इसे अच्छी तरह से कवर कर देंगे ताकि सौट सर्कृट ना हो और अब आ रहे हैं इसे टेस्टिंग करने की और यह मैं जो म्यूजिक प्ले कर रहा हूं वो मेरे फ्रेंड का बनाए हुआ है अगर आप इस म्यूजिक को यूज करना चाहते हैं तो आप इस म्यूजिक के ओनर को क्रेडिट्स देकर यूज कर सकते हैं कि यूज कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकती कि यह बहुत लिए चीतरिके से काम कर रहा है इस वीडियो के अन दिन तक बना रहने के बहुत बहुत धनावादike मुझे उमीद है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगाओगा और इस से कुछ शीक्ने को आपको मिला होगा अगर एपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक दे सकते हैं इस वीडियो से आपको कुछ भी मदद या भी सीख मिली होगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उस बेल अगन को भी दबा कर इस चैनल करेगा आपको नोटिफिकेशन ओन कर सकते हैं आप मुझे इंस्टाग में फेज़ुक पर भी फॉलो कर सकते हैं आप में प्रॉलो कर दो ।